आज एक इंपॉर्टेंट मुद्दे पर डिस्कशन भी करेंगे और डिसीजन भी करेंगे कि क्या चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स जो है सच में वर्थ इट है क्या करने के लिए। इतनी मेहनत करने के बाद, इतनी अनसर्टनिटीज के बाद हमें पता भी नहीं कि हम चार्टर्ड अकाउंटेंट बनेंगे या नहीं बनेंगे, बनेंगे तो कब बनेंगे, एंड क्या बाकी सारे कोर्सेज CA course से बेटर है। ऑल ऑफ अ सडन मैं ये टॉपिक क्यों लेकर आ रहा हूं और वो भी इतनी एग्रेसिवली, क्योंकि बहुत recently Institute of Chartered Accountants of India ने जो एग्जाम्स कंडक्ट किए थे उसके रिजल्ट्स पब्लिश किए and the results, some of the percentage, pass percentages were shocking. For example, CA IPCC का रिजल्ट था 0.37% for both the groups, यानी कि for every 250 students who have written, only one student has cleared the examinations. Similarly, for CA old syllabus final, 1.41% pass percentage था, यानी कि for every 100 students only 1.41 have become chartered accountants. New group के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था, 6% for final and 9.5% for CA intermediate. Even CA foundation was very average. And फिर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आने लगे, कमेंट्स आने लगे कि यार CA course जो है एकदम बर्बाद कोर्स है, हम इतनी मेहनत करके इतना कम परसेंटेज पास हो रहा है, मैंने तो 3 साल बर्बाद कर दिए, 4 साल बर्बाद कर दिए, 5 साल बर्बाद कर दिए। इससे अच्छा अगर मैंने CFA में इसका 1/4 टाइम भी दिया होता, या CPA कर लिया होता, या UPSC कर लिया होता, तो भाई साहब आज आईएएस ऑफिसर होता और लाल बत्ती की गाड़ी में घूम रहा होता, या अगर MBA कर चुका होता तो किसी टॉप कॉलेज से निकलकर मैं बहुत बड़ा आदमी बन चुका होता। लेकिन मैं तो फंस गया यार चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स में, एंड अब मुझे पता नहीं क्या करना है। अगर ये आप लोगों की सोच है या आपके आस पड़ोस में किसी ने आप लोगों को ये बताया है बात, या कभी आपके मन में ऐसा है कि क्या मैं राइट कोर्स कर रहा हूं या नहीं कर रहा हूं, इस वीडियो को 5 से 7 मिनट निकाल के पूरा सुनिएगा, क्योंकि आपके करियर का सवाल है। साथ में जो मैं इस वीडियो में बोल रहा हूं अगर पसंद आए, अगर समझ आए तो लाइक भी कीजिएगा इस वीडियो को एंड शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब चैनल को जरूर कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे एक्साइटिंग वीडियोस छोटे-छोटे ऐसे ही गाइडेंस के आप लोगों के लिए इस चैनल पर मैं डालते रहता हूं। 100 बात की एक बात, चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स है बड़ा डिफिकल्ट। बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी इसने बहुत ज़्यादा आबाद की है एंड काफ़ियों की ज़िंदगी को थोड़ा सा ख़राब भी किया है, थोड़ा बर्बाद भी किया है, क्योंकि करियर में वो लोग आगे प्रोग्रेस ज़्यादा नहीं कर पाए। हमने ये भी सुना है या फिर वो पोस्ट कार्ड्स आते हैं, न्यूज़ आइटम्स आते हैं कि chartered accountancy has been rated as the most difficult course in the country. Well, certainly not most, the most difficult तो नहीं है, लेकिन one of the most difficult courses ज़रूर है। लेकिन क्या ये कहना सही होगा कि यार इस कोर्स ने तो हमारा करियर ही बर्बाद कर दिया, इस कोर्स में कुछ नहीं रखा, it is a waste and इसका कोई फ्यूचर नहीं है, इससे अच्छा तो हम और कोई कोर्स कर लेते हैं जैसे CFA, CPA या फिर MBA या फिर UPSC एंड हमारी ज़िंदगी बेटर हो जाती। थोड़ा सा एक फैक्ट चेक कर लेते हैं। सबसे पहली चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, चार्टर्ड अकाउंटेंसी जो कोर्स है उसकी फीस कितनी लगती है। अगर आप तीनों सेशंस जो फाउंडेशन, इंटर, फाइनल है उसकी रजिस्ट्रेशन फीस देखें तो लगभग 50,000, और उसके बाद अगर आप लोग जो आपकी आईटी ट्रेनिंग्स होती है एक या दो, उसके और फीस लगा लें तो पंद्रह बीस हज़ार प्लस एग्जाम फीस जो लगता है, टोटल मिला के सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये ऑफिशियल फीस लगती है आप लोगों की। And I can say with surety कि this is one of the cheapest courses in the country which is so valuable. एक बात ना आप डिनाई कर सकते हो, ना मैं डिनाई कर सकता हूं, ना ही चैलेंज कर सकता हूं कि अकाउंटिंग प्रोफेशन अगर आता है तो इंडिया में चार्टर्ड अकाउंटेंसी के ऊपर कोई अकाउंटिंग प्रोफेशन नहीं है। Even in a lot of the other countries, a large part of the world, Indian chartered accountants are rated as the top accountants. आप मिडिल ईस्ट देख लो या काफी वेस्टर्न नेशंस में भी आप लोगों को ऐसे काफी कंट्रीज मिल जाएंगे जहां पर उनकी जो प्रोग्राम्स है, लोकल अकाउंटिंग प्रोग्राम्स, उतनी स्ट्रांग नहीं है and they are always rating Indian chartered accountants very high. ये हो गई थियोरेटिकल बात। अब कंपेयर करते हैं हम, बहुत स्टूडेंट्स बोलते हैं कि यार CFA कर लेते थे हम, हम इन्वेस्टमेंट बैंकर बन जाते थे। भाई साहब जो वॉल स्ट्रीट में मूवीज में, हॉलीवुड मूवीज में देखते हैं, लंबे लंबे सूट पहन के बहुत एक खूबसूरत लड़की के साथ करोड़ों रुपए कमाते हुए बंगला गाड़ी ऐश करते हैं इन्वेस्टमेंट बैंकर्स। हम गूगल कर लेते हैं how to become investment banker, उसमें लिखा होता है MBA कर लो फाइनेंस का, वो तो मुश्किल है, CFA कर लेते हैं, अरे सीए के साथ CFA कर लेते हैं, या हम CFA कर लिए होते तो इन्वेस्टमेंट बैंकिंग में जॉब मिल जाती। इंडिया की अगर मैं सिनारियो की बात करूं, पहली बात तो बहुत कम ऐसे फ्रंट एंड जॉब्स है जो रियली इन्वेस्टमेंट बैंकिंग के जॉब्स है, बाकी सब बैक एंड है। एंड ऐसा नहीं होने वाला कि आपने सीए किया और कंपनी आपको बोलेगी आओ भैया आओ मेरे ऑर्गेनाइजेशन में आकर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग करना स्टार्ट करो। It will happen in very few cases. Not every CFA gets a brilliant, mind-blowing posting just because you are a CFA. MBA, Finance, IIM, top ISB से करते हो, प्लस CFA करते हो तो शायद आप लोगों को because your primary degree is IIMs or ISB, you get a scope, you get a chance to work in those investment bankings. Otherwise, back end job ही मिलेगी। प्लस CFA करने का कॉस्ट कितना है, सिर्फ उसकी जो फीस है, रजिस्ट्रेशन फीस प्लस उसकी जो एग्जाम फीस है, अगर आप लोग 9 से 10 महीने पहले रजिस्टर करते हो तो ढाई हजार डॉलर्स है, यानी कि करीब 2 लाख रुपए। अगर आप लोग थोड़ा लेट रजिस्टर करते हो तो the fees can go as high as almost five thousand dollars, यानी कि साढ़े तीन से चार लाख रुपए। It is 3 to 4 times more than what a normal chartered accountancy course costs you. Plus जो उसकी बहुत लिमिटेड कोचिंग्स अवेलेबल है, they are very expensive. Chartered accountancy course में सस्ती भी अवेलेबल है, महंगी भी अवेलेबल है, मिड रेंज भी अवेलेबल है, फ्री में भी अवेलेबल है ऑनलाइन पर, बट CFA की कोचिंग लिमिटेड है, एक्सपेंसिव है। चलो ठीक है, CFA नहीं सर CPA कर लेते थे हम, CPA करके तो यूएस चले जाते थे। आपको सच में लग रहा है कि आपने CPA की डिग्री निकाली और आपको यूएस का वीजा मिल गया कि हाँ भाई CPA का इंतजार कर रहे थे हम इंडियन का, आओ हमारे यहाँ पर जॉब ले लो? वैसा नहीं होने वाला। I know very I know many CPAs जिन्होंने CPA करके इंडिया में फाइव सिक्स सेवन ईयर स्ट्रगल किया है, उसमें से चंद लोगों को फिर अपॉर्चुनिटी मिली यूएस में जाकर नौकरी करने की। उतना तो चार्टर्ड अकाउंटेंट को ही मिल जाता है, it is no big deal कि यूएस में जाकर नौकरी करना है तो CPA ही चाहिएगा हमको। प्लस CPA करने की फीस एटलीस्ट तीन लाख रुपए अगर आप इंडिया में, एंड ये सब मैं बोल रहा हूँ अगर आप सब वन अटेम्प्ट में पास कर लेते हो। CFA अगर आप फेल कर गए कोई भी स्टेज पे तो 700 से 1500 डॉलर हर अटेम्प्ट के आपको देने पड़ेंगे, depending on the stage that you are in. Something similar for CPA. Advertisement आता है only four subjects to become CPA, only four subjects to become CPA. भैया इतना आसान होता और इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी सबको मिल रही होती तो लोग सब छोड़ छाड़ के CPA नहीं कर रहे होते, सब CA में क्यों बर्बाद कर रहे होते अपना समय? Because in India, the primary accounting degree is chartered accountant. I have been working in corporate life, corporate world for the last 10 years. जब भी, भी मैं एक ओपनिंग देखता हूँ related to accounting, it is always written CA और equivalent. CA slash CFA slash CPA मैंने बहुत कम देखा है। एंड जब हायरिंग होती है तो chartered accountants are given the first preference. Of course there are organizations who will hire CFA, CPA. मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कोई नहीं करता, बट ऐसा नहीं है कि बहुत रोजी पिक्चर है एंड सभी कोई CFA, CPA को फर्स्ट प्रेफरेंस मिल रहा है और चार्टर्ड अकाउंटेंट लाइन में पीछे खड़े नहीं। नेक्स्ट आ जाइए, अगर आप CA नहीं बने, गॉड फॉरबिड, CA इंटर कर लिया, आप आर्टिकलशिप कर लिए, at least you have good knowledge, आपको बिग फोर ऑर्गेनाइजेशंस जॉब दे देती है या फिर और कहीं भी आपकी नॉलेज के बेसिस पे जॉब मिल जाती है, आप लोग अपनी कोचिंग इंस्टीट्यूशन स्टार्ट कर सकते हो। There are many avenues which are open. After becoming a chartered accountant, अगर आप लोग जॉब नहीं भी मिलती, आप अपनी practice at any point of time in your career you can start practicing. आपको और कोई डिग्री ऐसी फ्लेक्सिबिलिटी एटलीस्ट इंडिया में तो नहीं देती accounting world related. That is why chartered accountancy मैं ऊपर रखता हूं। अब आ जाते हैं सर UPSC कर लेता लाल बत्ती। भाई साहब लास्ट ईयर 2020 में 1 million students had registered for the UPSC exams, जिसमें से 0.5 million had actually written the examination, यानी कि साढ़े पांच लाख स्टूडेंट्स एग्जामिनेशन दिए हैं। उसमें से फाइनल सीट्स कितनी फिल हुई है? 972 वैकेंसीज। उसमें भी क्रीम सीट्स कितनी होती है जो टॉप केडर्स होते हैं आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस, 300 से 400। उसमें भी रिजर्वेशन कितना होता है? करीब 50%। यानी कि अगर आप लोग अदर कास्ट हैं तो आपके लिए है 200 seats out of the lakhs and lakhs of other caste students who are writing the examinations. CA में कोई झंझट नहीं है रिजर्वेशन का, कोई पंगा नहीं है। 10% तो है कम से कम एवरेज पर pass percentage. अब आप लोग खुद अकाउंटिंग के स्टूडेंट्स हैं, मैथ्स के स्टूडेंट्स हैं, कैलकुलेट कर लीजिए 5 लाख में से 200 सीट कितनी होती है, परसेंटेज आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा। MBA में अगर इतनी मेहनत कर लेता तो कैट में 99 परसेंटाइल आ जाते थे, तो क्यों नहीं कर रहे हो? करो ना, कौन रोक रहा है? और अगर 99 परसेंटाइल नहीं आया, टॉप 10 टॉप 15 कॉलेजेस में नहीं मिला, तो फिर क्या करोगे? It is as good as doing MBA from any other college.
कोई ज़्यादा स्कोप नहीं है। इनफैक्ट टॉप 15 कॉलेजेस में सीट्स कितनी होती है, मे बी 2000, मे बी 3000, रिजर्वेशन निकाल कर 2500 3000 तक आप लोगों को मिल जाती है। आई आई एम्स में अगर आप टॉप आई आई एम्स की बात करो, 200 seat for other caste, fees कितनी है आई आई एम अहमदाबाद की, 20 से 25 लाख। प्लस अगर आप कैट का एग्जाम लिखते हो, जैट, जी मैट, रैट, पैट जो भी लिखते हो, उनकी प्रोस्पेक्टस, उनकी आप एंट्रेंस फीस देते हो, उनके प्रोस्पेक्टस खरीदते हो एडमिशन के लिए, उनकी अलग फीस देते हो। I am not even getting started on how much money are you spending. जितना इकोनॉमिकल CA course है, जितना स्ट्रेट फॉरवर्ड CA course है, आई वुड डाउट कि और कोई कोर्स इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड है क्या। And when you compare these different aspects, it is very rewarding also. Average में सीए को कितने की सैलरी लग जाती है? साढ़े छः सात लाख रुपए की सैलरी मिल जाती है। अगर आप MBA देखोगे, लीव द टॉप 3, टॉप 4 और टॉप 5 कॉलेजेस, उसके बाद अगर आप लोग एवरेज सैलरी देखोगे तो 10-12 लाख ही होगी। 15 लाख 20 लाख की अगर आप एडमिशन फीस दे रहे हो, उस पर लोन ले रहे हो, उसको लोन को 3-4 साल 5 साल में भर रहे हो, यानी कि ऑलमोस्ट 30-35 लाख रुपए खर्चे कर रहे हो, एंड अगर आपको 10 लाख की ही नौकरी मिल रही है तो then where is the fun? What is the difference between chartered accountancy and MBA course? Think, think. I am not belittling any other course. मैं कोई इन चार्टर्ड अकाउंटेंट का कोई ब्रांड एम्बेसडर नहीं हूं कि यार आके आप लोगों का माइंड वॉश कर दूं कि सीए तो दुनिया का बेस्ट कोर्स है। नहीं है। आईसीएआई बेस्ट इंस्टीट्यूट है, नहीं है। इंप्रूवमेंट कर रही है, आगे बढ़ रही है। आज भी globally it is one of the most recognised and respected bodies, it is the it is one of the most respected accounting professions in the world, and it has become, it has come to that level for a reason. Do not belittle. अगर अच्छा नहीं लगता, please leave the course and do something else which you think will give you more benefit. हो सकता है आपको और कहीं क्लिक हो जाए and you will do much better in your life, but do not belittle. If you are doing this course, do it with full fledged. बड़े लोग कहते हैं कि अगर दिल से आप मन से किसी काम को नहीं करते हो तो उसका रिजल्ट कभी अच्छा नहीं होता, कभी फेवरेबल नहीं होता। यही मेरे दो सेंट्स थे, सीख थी इस वीडियो के अंदर। पसंद आया हो तो लाइक कर देना, ऑफेंड हुए तो माफ कर देना, सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को, शेयर कर देना इस वीडियो को उन सभी लोगों के साथ जो आपको कहते हैं अरे यार चार्टर्ड अकाउंटेंसी कोर्स तो करियर बर्बाद कर देगा, मत कर।